हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी doodh ka sharbat, जिसे आप कभी भी बनाकर फटाफट पी सकते हैं। बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग होता है, साथ ही बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बना के एक बार फ्रिज में रख लीजिए, जब दिल करे तब पिए।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रख ली है, जिसमें मैंने एक कप पानी ऐड किया है और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक लीटर गाय का दूध। आप इसकी जगह फुल क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। फुल क्रीम ऐड कर रहे हैं तो पानी थोड़ा ज़्यादा डालिएगा। मैं यहाँ पे गाय का दूध ऐड कर रही हूँ जो कि थोड़ा पतला होता है, तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी ऐड किया है। इससे क्या होता है, दूध नीचे लगेगा भी नहीं और हम क्योंकि दूध पकाएंगे तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होगा। तो अब मैं इसे उबाल आने देती हूँ, क्योंकि मैंने कच्चा दूध लिया था। दूसरे पैन में मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ पानी और पानी के अंदर मैं डालूँगी कुछ बादाम। आप चाहे तो बादाम को भिगो कर रख सकते हैं पहले से एक दो घंटे के लिए, पर अगर आपने नहीं भिगोया है तो इस तरीके से एक उबाल दे दीजिए और इसके बाद मैंने उसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब यहाँ पे मैंने दूध को उबाल दे दिया है। दूध काफ़ी अच्छे से उबल चुका है। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। साथ ही यहाँ पे हाफ कप मैं चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। चीनी ऐड कर देंगे और एक दो मिनट और पकने देंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। जब तक हमारा दूध पक रहा है तब तक हम दूसरी साइड पे कुछ तैयारियां कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं ये बादाम छील के रख लेती हूँ। ये ठंडा हो गया और आप देख सकते हैं आसानी से इसके छिलके उतर रहे हैं। तो कभी भी आप बादाम भिगोना भूल जाएं तो इस तरीके से या तो गर्म पानी में भिगो दीजिए या फिर एक उबाल दे दीजिए पानी में डाल के, छिलके तुरंत उतर जाते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लिख के बताइएगा कैसी लगी। तो यहाँ पे बादाम छिल चुके हैं। अब मैंने एक मिक्सी का जार लिया है जिसके अंदर मैं दस से बारह काजू ऐड कर रही हूँ। बादाम ऐड कर देंगे जो हमने छिल के रखे हैं। साथ ही यहाँ पे हाफ टी स्पून इलायची के दाने ऐड किए हैं। अब मैं इसे पीस लेती हूँ। यहाँ पे मैंने इसका जो पाउडर है वो तैयार कर लिया है, आपको एक बार दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे कुछ लम्स बन गए हैं, इसे हम थोड़ा सा मैश कर देंगे ताकि इसके लम्स ख़त्म हो जाएं और ये बहुत ही अच्छा हमारा पाउडर तैयार हो गया है। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आएगा, साथ ही दूध हमारा गाढ़ा भी हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने लिया है custard पाउडर। यहाँ पे मैंने बटर स्कॉच फ्लेवर लिया है, वनीला फ्लेवर अगर आपके पास है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो दो टेबल स्पून मैं यहाँ पे ये custard पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ।
साथ ही इसमें मैं दो से तीन चम्मच दूध ऐड कर दूँगी। ये नॉर्मल टेम्परेचर का दूध हमें यहाँ पे ऐड करना है, गर्म दूध बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। तो ये नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी क्योंकि इसके अंदर काफ़ी लम्स होते हैं, तो अच्छे से मिक्स करके एकदम स्मूथ घोल बना लें। तो ये देखिए, क्योंकि जो custard होता है ना नीचे बैठ जाता है, तो आपको अच्छे से इसे मिक्स करना है और बिल्कुल भी लम्स वगैरह ना रहें। तो ये घोल हमारा तैयार हो गया है। अब चलते हैं दूध की तरफ। तो यहाँ पे जो दूध है उसे मैंने धीमी आंच पे पकने दिया है और अब मैं इसके अंदर ये काजू वाला पाउडर ऐड करूँगी थोड़ा-थोड़ा करके और मिक्स करते जाएंगे। इससे दूध बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है और इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है काजू की वजह से और बादाम की वजह से। तो ये सारा पाउडर मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसे मैं मिक्स कर देती हूँ। तो इससे जो दूध है वो बहुत ही टेस्टी आपका बनने वाला है। जो sharbat है या उसे milkshake भी कहते हैं, तो आज जो हम milkshake बना रहे हैं वो custard milkshake बना रहे हैं और ये बहुत ही यमी लगता है। तो यहाँ पे अब मैं इसमें custard ऐड करूँगी जो हमने घोल के रखा था। तो एक साथ सारा नहीं ऐड करना है, दो दो चम्मच करके इस तरीके से ऐड करें और इसे मिक्स करते जाएं। custard ऐड करने के बाद आपका जो दूध है वो और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है और गैस को यहाँ पे धीमा ही रखेंगे, नहीं तो ये नीचे से लगना शुरू हो जाएगा। इस तरीके से डालें और फिर चलाते रहें। जैसे जैसे custard आप इसमें मिलाते जाएंगे दूध गाढ़ा होता जाएगा। तो ये बाकी का custard भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। तो बहुत ज़्यादा आपको इसमें custard नहीं मिलाना है, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, तो वो पीने लायक नहीं रहेगा, तो उसे आपको खाना पड़ेगा। तो इसलिए जितना मैंने बताया उतना ही custard डालें, उससे ज़्यादा ना डालें। यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ टीस्पून, यानी चुटकी भर मान सकते हैं कि येलो फूड कलर, क्योंकि कैमरे में बिल्कुल भी कलर नहीं आ रहा है। अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है आपको फूड कलर ऐड करने की। पर यहाँ पे मैं बिल्कुल इसको मार्केट जैसा लुक देना चाहती हूँ और कैमरे में बिल्कुल भी येलो कलर नहीं नज़र आ रहा था, वाइट लग रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पे येलो फूड कलर ऐड किया है, जो कि टोटली ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहते मत डालिए। तो यहाँ पे अब मैं इसमें बादाम की कतरन ऐड कर रही हूँ। मैंने बादाम को बारीक बारीक स्लाइस कर लिया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आ गया है क्योंकि मैंने इसमें फूड कलर ऐड किया है। और वैसे भी बहुत अच्छा कलर आता है, वो तो कैमरे में नहीं रिकॉर्ड हो रहा था, इस वजह से मैंने थोड़ा सा इसमें येलो कलर ऐड किया है और थोड़ा सा मैं इसमें पिस्ता ऐड कर दूँगी।
तो यहाँ पे ये देखिए काफ़ी गाढ़ा हो गया है और इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो अब यहाँ पे मैं गैस बंद कर दूँगी और इसे हम ठंडा होने देंगे। आप चाहे तो इसे फ्रिज में रख के ठंडा कर सकते हैं, मैं तो इसे ऐसे ही ठंडा करने वाली हूँ तो मैं इसे ऐसे ही रख देती हूँ और इसे थोड़ा थोड़ा बीच में हिला देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे ही काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है, नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गया है। तो इसमें अब मैं कुछ आइस क्यूब्स डाल दूँगी जिससे ये जल्दी ठंडा हो जाए और पीने लायक हो जाए। अगर आपके पास टाइम नहीं है, जल्दी है आपको, तो इस तरीके से आइस क्यूब्स डाल दीजिए, ये जल्दी ठंडा हो जाएगा। अगर टाइम है तो इसे दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए, काफ़ी अच्छा ठंडा हो जाएगा, तब इसे पिए तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर गरम गरम में पिएंगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे मैंने इसमें काफ़ी सारी बर्फ़ डाल दी है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी ताकि एकदम चिल्ड हो जाए, ठंडा हो जाए। और गर्मियों में ठंडा ठंडा ये जो milkshake है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा, इसकी थिकनेस भी काफ़ी अच्छी है, इससे ज़्यादा पतला या इससे ज़्यादा गाढ़ा हमें नहीं चाहिए। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा custard milkshake, custard sharbat बोल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तैयार हो गया है। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। ठंडा ठंडा सर्व करें और काफ़ी रिफ़्रेशिंग होता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, एकदम क्रीमी। ऊपर से गार्निश करेंगे बादाम की कतरन और पिस्ता की कतरन से, जिससे इसका जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, एकदम आपको रेस्टोरेंट स्टाइल लगेगा और पीने में तो है ही बहुत टेस्टी। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे लिख के बताइएगा आपको ये कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, दूसरों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ इस तरह की नई वीडियो के साथ। Till then good bye.